क्या तुम मेरी मा हो बीडी इस्टमेन एक माचीडिया अपने अंडे पर बैटी थी अचानक अंडा थोड़ा कुदा अरे वाँ माचीडिया ने कहा जल्दी ही अंडे से मेरा बच्चा बाहर आएगा फिर उसे जोर की भुक लगेगी मुझे अपने चूजे के खाने के लिए कुछ ले कर आना चाहिए उसने कहा मैं जल्दी ही वापिस आ जाओंगी फिर माचीडिया फुर से उड़ कर चली गई अंडा उचला वो इतना उचला कुदा कि उसमें से चिडिया का बच्चा बाहर निकलाया मेरी मा कहा है उसने कहा उसने मा को चारो तरफ खोजा उसने उपर देखा उसे मा नहीं देखी उसने नीचे देखा उसे मा नहीं देखी चलो मैं मा को जाकर ढूंटा हूँ उसने कहा यह कहकर वो चल पड़ा वो पेड़ से गिरा और फिर नीचे और नीचे गिरता ही चला गया चिडिया का बच्चा अभी छोटा था वो उर नहीं सकता था वो उर नहीं सकता था पर वो चल सकता था चलो मैं अपनी मा को तलास्तने निकलता हूँ उसने कहा उसने मा को पहले कभी नहीं देखा था वो अपनी मा को पहचानता भी ना था चलते चलते वो अपनी मा के पास से गुजरा परन्तु उसने अपनी मा को नहीं पहचाना फिर वो एक छोटी बिल्ली के पास पहुचा क्या तुम मेरी मा हो उसने बिल्ली से पूछा बिल्ली बस उसे टक टक ही लगाए घुरती रही, उसने कुछ नहीं का बिल्ली उसकी मा नहीं थी, इसलिए चीडिया का बच्चा आगे बढ़ा फिर वो एक मुर्गी के पस पोचा क्या तुम मेरी मा हो, उसने मुर्गी से पूचा नहीं, मुर्गी ने जवाब दिया चोटी बिल्ली उसकी मा नहीं थी, मुर्गी भी उसकी मा नहीं थी इसलिए चीडिया का बच्चा आगे बढ़ा मुझे अपनी मा को खुजना है, उसने कहा पर कहा, वो कहा है, वो कहा हो सकती है फिर वो एक कुट्टे के पास जा पोचा क्या तु मेरी मा हो, उसने कुट्टे से पूचा मैं तुम्हारी मा नहीं हूँ, मैं कुट्टा हूँ, कुट्टे ने जवाब दिया चोटी बिल्ली उसकी मा नहीं थी, मुर्गी भी उसकी मा नहीं थी खुत्ता भी उसकी माँ नहीं थी इसलिए चीडिया का बच्चा फिर आगे बढ़ा उसे एक गाए मिली क्या तुम मेरी माँ हो उसने गाए से पूछा मैं तुमारी माँ कैसे हो सकती हूँ गाए ने कहा मैं एक गाए हूँ चोटी बिल्ली और मुर्गी उसकी माँ नहीं थे कुत्ता और गाए भी उसकी माँ नहीं थे क्या उसकी माँ थी भी मेरी माँ थी चीडिया के बच्चे ने कहा मुझे ये पक्का पता है मुझे उसे खोजना ही पड़ेगा मैं उसकी अवस्य तलास करूँगा पक्का अब चीडिया के बच्चे ने चलना छोड़ दिया वो दोड़ने लगा उसे एक टुटी-फुटी मोटर कार दिखाई थी क्या मोटर कार उसकी मा हो सकती थी नहीं ये संभव नहीं था चीडिया का बच्चा रुका नहीं वो तेजी से दोड़ता रहा फिर उसने नीचे की और जुक कर देखा उसे एक नाव दिखाई पड़ी नाव को देखकर उसने कहा वो रही मेरी माँ वो नाव की तरफ देखकर चिलाया परन्तु नाव उठी नहीं नाव चलती ही गई फिर उसने सीर उपर उठा कर देखा उसे एक बड़ा हवाई जहाज दिखाई दिया माँ मैं यहाँ पर हूँ वो चिलाया फरन्तु हवाई जहाज नहीं रूका वो उड़ता चला गया तभी चिडिया के बच्चे को बड़ी सी चीज दिखाई दी यह जरूर उसकी माँ होगी माँ माँ है वो चिलाया वो मेरी माँ है वो दोड़ कर उसके एकदम पास आया माँ माँ मैं यहाँ हूँ माँ उसने उस बड़ी मसीन से कहा परन्तु उस बड़ी मसीन से केवल भप की जोगदा रवाज आई तो तुम भी मेरी मा नहीं हो चिर्या के बच्चे ने कहा तुम तो एक बड़ी मसीन हो मुझे यहां से निकलना चाहिए परंतु चिर्या के बच्चे के लिए वहां से भागना मुश्किल हो गया तुरंत बड़ी मसीन उपर उठी वो उपर और उपर उठी और उसके साथ साथ छीडिया का बच्चा भी उपर और उपर उठा पर देखो वो बड़ी मसीन अब कहां जा रही है अरे बाप रे ये बड़ी मसीन अब मेरे साथ क्या करेगी मुझे यहां से जल्दी निकालो बस तभी वो बड़ी मसीन रुख गई मैं कहां हूँ चीडिया के बच्चे ने कहा मैं अब घर जाना चाता हूँ मुझे अपनी माँ चाहिए तभी कुछ हुआ बड़ी मसीन ने चीडिया के बच्चे को उठा कर उसे वापिस गोसले में रख दिया चीडिया का बच्चा अंत में अपने घर सुरच्छित पहुच गया बस तभी मा चीडिया भी पेड़ पर वापिस आए क्या तुम्हें पता है कि मैं कौन हूँ उसने अपने बच्चे से पूछा हाँ मुझे मालूम है तुम कौन हो चीडिया के बच्चे ने जवाब दिया तुम छोटी बिल्ली नहीं हो तुम मुर्गी नहीं हो तुम कुत्ता नहीं हो तुम गाय नहीं हो तुम नाव नहीं हो नहीं तुम हवाई जहाजो नहीं तुम बड़ी मसीन हो तुम एक चीडिया हो और तुम मेरी माँ हो